फ्रेंड, हमने गोनी का रेडीमेड थैला सिला है अपने हाथ से, सुई और धागे से box वाला। देखिए कितना परफेक्ट रेडीमेड की तरह दिख रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये धागा, कैंची और सुई और एक पेन ए, पेन ले लिए हैं हमने। और इसको पहले हम कटिंग कर लेंगे, जितने साइज़ का चाहिए उतना। हम बिना इंची टेप का कटिंग करें। ऊपर से जो हम एक निकाल रहे हैं, इसका ऊपर ऊपर का हैंडल हैंडल बनाएँगे, जैसे कि उसे टांगना भी बोलते हैं, पकड़ सकते हैं उसमें। जो थैला सिल के तो ये कप, ये हम काट के निकाल लेते हैं और काट के हो चुका है हमारा। अब हम उसको बीच में से कट कर लेंगे और ये सीधा साइज़, सीधा साइड रखेंगे जो लिखा हुआ है। इस तरह से मार्क ऐसी कर लेंगे, एक सीधा लाइन वाली पट्टी होगी, उससे आप शेप दे के कटिंग कर सकते हैं। तो हम जिस तरह वीडियो में दिखा रहे हैं उस तरह आप देख कर बना सकते हैं घर पे आसानी से। और मशीन पे मशीन पे सिलेंगे तो और ही अच्छा होगा, लेकिन घर पे आपके पास मशीन नहीं है तो आप घर पे भी इस थैले को सिल सकते हैं। इस इस थैले का नाम है box vala theila, यानी कि चौकोन में इसके अंदर कुछ भी सामान रखेंगे तो जैसे कि तैसे रहेगा, टेढ़ा मेढ़ा नहीं होगा। नीचे साइड से जो पट्टी लगती है उसे box कहते हैं। तो ये जो हम निकाल रहे हैं बारीक वाला पट्टी, इसका हैंडल हम बनाएँगे। अब हमने इसके ऊपर लाइन मार दिया है और उस तरह से एक एक इंच जहाँ लाइन मारा उसके आगे एक इंच बढ़ा के चारों साइड से कटिंग कर लेंगे अच्छे से। और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना और ये इस वीडियो को शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि घर पे बैठे बहुत सारे महिला काम कर सकती हैं, कोई भी वीडियो देखकर बहुत कुछ नॉलेज ले सकती हैं एक दूसरे का। तो हम अपने ब्लॉग में अपने अप, हमें जो चीज़ आता है वो आपको शेयर करते हैं हर चीज़। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये इस झोले को हम जितना बारीकी से सिलेंगे उतना ही मतलब खुलने का डर नहीं रहेगा। और इसे कौन से वो जो हाथ सिलाई वाली सुई होती है ना सबसे बारीक, उसी से हमें मतलब इसको सिलना है, अच्छे से सिलाई बैठते जाएगी। वीडियो बहुत ही बड़ा हो रहा था, इसीलिए हमने इसे शॉर्टकट में आपको समझा दिया है। बस आप वीडियो पूरा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। वीडियो को स्किप ना कीजिए, क्योंकि जो इसका कॉर्नर होता है box का सिलने वाला, वो कॉर्नर ज़्यादातर लोगों का अच्छे से नहीं बैठता है परफेक्ट। हमने बहुत ही अच्छे से इस वीडियो में बैठा के दिखाया है आपको। देखिए तो हमारा कटिंग हो चुका है, जो बड़ा छोटा जो दोनों साइड दोनों साइड के जो पल्ले हैं उसे एकदम नीचे ऊपर नहीं होने देना, एकदम परफेक्ट कटिंग करना है दोनों साइड का। तो हमारा काट के हो चुका है, हम हैंडल तैयार कर लेंगे, जिसे ऊपर का टांगने वाला जो टंगना बोलते हैं, आपके लैंग्वेज में पता नहीं क्या बोलते हैं, हमने दो दो लैंग्वेज में बता दिया है, टंगना और हैंडल बोलेंगे इसे। तो इसे इस तरह से मोड़ के सुई से, बारीक वाले सुई से इस तरह से सी लेंगे। देखिए पट्टी सील के हो चुकी है।
थोड़ी सी और बाकी हम अच्छे से सिल लेते हैं। इस वीडियो को बनाने में बहुत ही दो से ढाई घंटा लगा है मुझे। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह के रिलेटेड वीडियो लाते रहती हूँ। अगर जो आपको उस तरह सिलने के लिए नहीं होगा डायरेक्ट सुई निकालने के लिए तो आप इस तरह से सिल सकते हैं। ऊपर से सुई नीचे डाल के नीचे साइड से, पीछे साइड से भी सुई ऊपर के साइड लाकर इस तरह सिल सकते हैं आसानी से। और ये जो थैला है, थैले का जो plastik है, बहुत ही कड़क है और बहुत ही मतलब जल्दी इसकी सिलाई खुलेगी नहीं, इसको बारीकी से सिलाई करना पड़ेगा। तो देखिए हमने सिल एक काट लेते हैं बीच में से, दो हो गया है। अब ये हम एक साइड का पल्ला लेते हैं और ऊपर का बनाते हैं, ऊपर का सिलाई कर रहे हैं। तो इस तरह से सिलाई करना है और उसको मार्कर से मार्क के लाइन लेके और हैंडल को बीच में लगाना है सेंटर में। तो एक साइड से हमने सिल के हो चुका है हैंडल लगा के। अब ऊपर साइड से हम इस तरह से सिलेंगे और हैंडल को ऊपर की साइड करके उसको अच्छे से रफ, रफू मार लेंगे, यानी कि उसके ऊपर दो तीन बार सिलाई सुई के धागे से मार लेंगे तो ताकि वो बाद में कितना भी सामान उसके अंदर रखे तो वो आ, मतलब सिलाई टूटे ना। एकदम मशीन जो हम पैर से जो चलाते हैं मशीन, उसके तरह इसकी सिलाई परफेक्ट होएगी। इसके अंदर कितना भी सामान आप रख देंगे जल्दी से इसकी सिलाई खुलेगी नहीं। और कितना भी सामान आप मार्केट में, मार्केट से जाके ला सकते हैं इसके अंदर। बस इसकी सिलाई पे ध्यान देना है, मेन मेन पॉइंट पे आपको वहाँ पर दो तीन बार टाके लगा देना है मजबूती से। और इसका धागा जो हमने लिया है वो धागा है चार लाइन में, यानी कि एक लाइन का धागा और चार लाइन वैसे बना के उसके अंदर डाले हैं, लगाए हैं सुई के अंदर, ताकि धागा धागा की मजबूती जितनी रहेगी सिलाई उतना जल्दी निकलेगा नहीं, सिलाई काफ़ी टाइम तक जाएगा और अच्छे से रहेगा ये। हमारे पास मशीन नहीं है, हम नहीं तो मशीन पे सिल के दिखाते थे। हम एक टेलर है, हमें सब आता है सिलना। अब हम मशीन लेंगे तो आपको आगे का वीडियो डिटेल में दिखाएंगे।